या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेड संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्र में सब्तमी तिथी का भी विशेश महातु है देवी मा के साथ में स्वरूप का नाम है कालरात्री काल रात्र के बारे में अभी हम चार्चा करेंगे इससे पहले हम बात करेंगे दस महाविद्याओं के बारे में इनमे से काली माता को भगवान शंकर की पत्नी कहा गया है इन्होंने ही असुर रक्त बीच का वद किया था इन्हें अंबा माता की बेटी भी कहा जाता है दूसरी माता है तारा जो प्रजापति दक्ष की दूसरी कन्या है ये तारा माता शैल पुत्री की बहन है तारा देवी को हिंदू, बौध और जैन ये तीनों ही पूझते हैं ये तांत्रिकों की प्रमुख देवी है छिन्नमस्ता ये देवी माता पार्वती का ही एक रूप है देवी का मस्तक कटा हुआ है इसलिए उन्हें छिन्न मस्ता कहा गया उनके साथ उनकी सहचर्णी जया और विजया हैं तीनों मिलकर उनके धर से निकली रक्त की तीन धाराओं का स्तवन करते हुए दर्शाही जाती हैं तुरपुर सुन्दरी इनकी चार भुजा और तीन नेत्र हैं इसे ललिता, राज राजेशोरी और तुरपुर सुन्दरी भी कहा जाता है तुरिमूर्ति, ब्रह्मभा, विश्नो, महेश इनकी जननी होने से जगदंबा ही तुरपुरा है महा विद्या समुदाय में तुरपुरा नाम की अनेक देविया हैं जिन में तुरपुरा भैर्वी, तुरपुरा और तुरपुर सुन्दरी विशेश रूप से जनी जाती हैं चौदा भूनों की स्वामिनी मा भूने शुरी, शक्ती स्रिष्टी क्रम में महालक्षमी सुरूपा है, संपून जगत के पालन पोशन का दायत्व मा भूने शुरी देवी का है, परणाम सुरूप ये जगत माता और जगत धात्री के नाम से भी विख्याद है प्रकरती से संबंदित होने के परणाम सुरूप देवी की तुलना मूल प्रकरती से भी किगाती है, यही दुर्गम नामक दैत के अत्याचारों से लोगों को नजात दिलाने वाली हैं और इसलिए ये शाकंभरी और दुर्गा नाम से भी प्रसिद हुई काली और भूनेशुरी ये दोनों एक ही रूप हैं काली का लालवन सुरूप ही भूनेशुरी हैं देवी के मस्तक पर चंद्रमा शोभायमान है तीनों लोगों का तारण करने वाली और वर देने की मुद्रा अंकुष पाश और अभे मुद्रा धारण करने वाली मा तुर्पुर भैरवी शोड़शी को श्री विद्या भी माना जाता है ये देवी अपने अन्य नामों से भी प्रसिद हैं और ये सभी सिध्य योगनिया हैं जैसे की तुर्पुर भैरवी, कौलेश भैरवी, रुद्र भैरवी, चैतन्य भैरवी, नित्य भैरवी, भद्र भैरवी, शम्षान भैरव देवी तुरपुर भैरवी का घनिष्ट संबंद काल भैरों से है सात्वी महाविद्या है धूमावती धूमावती को पार्वती का ही सोरूप माना गया है एक बार देवी पार्वती भगवान शिव के साथ कैलाश पर विराजमान थी उन्हें अकस्मात बहुत भूँक लगी और उन्होंने व्रशब धज पशुपती से कुछ खाने की इच्छा प्रकट की शिव के द्वारा खादे पदार्थ प्रस्तुत करने में विलंभ होने के कारण शुधा पीडित पार्वती ने क्रोद से भर कर भगवान शिव को ही निकल लिया ऐसा करने के फलस्वरूप पार्वती के शरीर से धूम राशी निस्रत होने लगे जिस पर भगवान शिव ने अपनी माया द्वारा देवी पार्वती से कहा धूम्र से व्याप्त शरीर के कारण तुम्हारा नाम धुमावती पड़ेगा एक अन्य कथा भी है कि महाप्रले के समय जब सब कुछ नश्ठ हो जाता है स्वेम महाकाल शिव भी अंतरध्यान हो जाते हैं मा धुमावती अकेली खड़ी रहती हैं और काल और अंतरध्यान से परे काल की शक्ति को जटाती है उस समय न तो धर्ती नहीं सूरज चांद सितारे रहते हैं रहता है तो सिर्फ धुमा और राख वही चरम ज्यान है निराकार ना अच्छा न बुरा नशुद न अशुद न शुब न अशुब न अशुब बगला मुखी दो शब्दों के मेल से बना है पहला बगला और दूसरा मुखी बगला मुखी से अभी प्राय विरूपन का कारण और वक या बगला पक्षी जिसकी क्षमता एक जगे पर अचल खड़े होकर शिकार करना है मुखी से तात पर है मुख देवी का घनिष्ट संबंध अलोकिक पारलोकिक जादूई शक्तियों से भी है जिसे इंद्रजाल कहा जाता है देवी बगला मुखी समुद्र के मध में सिद मडमे द्वीप में अमूल रतनों से सुसजित सिंगासन पर विराजमान है देवी तरिन मेत्र है मस्टक पर अर्ध चंद्र धारन करती है पीले शारिरिक वर्ण की है देवी ने पीला वस्त्र और पीले फूलों की माला धारन की हुई है देवी के अन्य आभूशन भी पीले रंग के ही है और अमूल रतनों से जडित है दस महा विद्याओं में नवी देवी है मात हनुमान जी के गुरु मतंग मुनि थे जो मतंग समाच से संबंध रखते थे। देवी का संबंध प्रिक्टरती परशुपक्षियों, जंगलों, वनों, शिकार इत्यादि से हैं और जंगल में वास करने वाले वनवासी, आदिवासियों, जंजातियों की देवी पूजिता है देवी मतंग मुनि के पुत्री की रोप में भी जानी जाती है, कालंतर में ये देवी बौध धर्म में मातागिरी के नाम से भी जानी जानी लगी श्रीमत भागवत के आठवे स्कंद में देवी कमला की उत्पत्र की कता है दस महा विद्याओं में अन्तिम देवी कमला तांतरिक लक्षमी के नाम से भी जानी जाती है देवी कमला जगत पालन करता भगवान विश्न की पतनी है देवताओं और दानों ने मिलकर समुद्र का मन्थन किया था समुद्र मन्थन से जो रत्न प्राप्त हुए थे उनमें देवी लक्षमी भी थी जिने भगवान विश्न को प्रदान किया गया और उन्होंने देवी का पानिक रहन किया देवी का घनिष्ट संबंद देवराज इंद्र और कुबेर से भी है इंद्र देवताओं और सुर्ग के राजा है और कुबेर देवताओं के खजाने के रक्षक के पद पर आसीन है देवी लक्षमी ही इंद्र और कुबेर को इस प्रकार का वैभव राजसी सत्ता प्रदान क जाती है शैव लोग काली की और वैश्णों कमला की पूजा करते हैं कमला को ही महालक्षमी कहा गया है प्रवत्र के अनुसार दस महाविद्या के तीन समू है पहला सौमे कोटी जिसमें तुरपुर सुंदरी भूनेशुरी मातंगी और कमला का नाम है दूसरा उग्र कोटी जि और बगला मुखी का नाम आता है और तीसरा है सौमे ओग्र कोटी जिसमें तारा और तुरपुर भहरवी देवी का नाम आता है आज हमने दस महाविद्याओं के बारे में मात की कल हम बात करेंगे 64 योगनियों के बारे में नौरात्र में दुरगा पूजा के अऊसर पर अत ब्रंभांड की सारी सिध्यों के दर्वाजे खुलने लगते हैं और तमाम आसुरी शक्तियां उनके नाम के उच्चारन से ही भैभीत होकर दूर भागने लगते हैं मा दुर्गा की सात्वी शक्ति के शरीर का रंग घने अंदकार की तरह एकडम काला है नाम से ही ग्यात होता है कि मा कालरात्री का रूप भायानक है सिर के बाल बिखरे हुए हैं और गले में विद्ध की तरह चमकने वाली माला है अंदकार में सिध्यों का विनाश करने वाली शक्ति हैं मा कालरात्री काल से भी रक्षा करने वाली हैं मा कालरात्री मा कालरात्र के तीन नेत्र हैं ये तीनों ही नेत्र ब्रम्भांड के समान गोल हैं इनकी सांसों से अगनी निकलती रहती है मा की सवारी करदब है उपर उठे वे दाहिने हाथ की वर मुद्रा भक्तों को वर देती है दाहिनी तरफ नीचे वाला हाथ अभे मुद्रा में है यान का रूप भले ही भैंकर हो लेकिन वो सदयो शुभ फल देने वाली हैं इसलिए वो शुभंकरी भी कहलाती है यानि इनके भक्त को किसी भी प्रकार से भैबीत होने या आतंकित होने की कोई आवशक्ता नहीं होती मा कालरात्री के दर्शन से भक्त पुर्णि का भागी बनता है कालरात्री की उपासना करने से प्रम्भंड की सारी सिद्धियों के दर्वाजे खुलने लगते हैं तमाम आसुरी शक्तियां उनके नाम के उच्चारन से ही भैबीत होकर दूर भागने लगती हैं दानव, दैत, राक्षस और भूत, प्रेद उनके इस्मरन से ही भाग जाते हैं मा कालरात्री ग्रे बाधाओं को भी दूर करती हैं और अग्न, जल, जन्त, शत्रु और रात्री भै दूर हो जाते हैं मा कालरात्री की क्रपा से भक्त हर तरह के भै से मुक्त हो जाता है मा कालरात्री दुष्टों का विनाष्ट करने वाली हैं मा की क्रपा से बाधा आजिता से दूर कर देती हैं माकालरात्र की पूजा, अर्चना और साधना से अकाल, मृत्त, भूत, प्रेप, बाधा, व्यापार, नोकरी, अगनिभय, शत्रुभय, आदिसे छुटकारा मिल जाता है कुंडली जागरन के साधक इस दिन सहस्तरार चक्र को जागरित करने की सिथ होता है, कुंडली जागरन हेत, जो साधक साधना में लगे होते हैं, वो इस दिन सहस्तरार चक्र का भेधन करते हैं, नौरात्र सब्तमी तांत्रिक क्रिया की साधना करने वाले भक्तों के लिए अत्यंत महात्वपूर्ण होती है, सब्तमी की रात्री सिध्धियों की र सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें, धन्यवाद, देवी मा की क्रिपा आप पर सदयों बनी रहे, जै मा दुर्गे